नमस्कार, मैं ज्ञान प्रकाश और आप देख रहे हैं CSE चैनल। चैनल के सभी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। आज हम चर्चा करेंगे लॉर्ड एल्गिन द्वितीय के बारे में। अठारह सौ चौरानवे से लेकर के 1899 तक भारत में वायसराय रहते हैं और ये कहते हैं कि भारत को तलवार के बल पर विजित किया गया है और तलवार के बल पर ही उसकी रक्षा की जाएगी। महत्वपूर्ण कोटेशन है, याद रखिएगा। किसने कहा था? लॉर्ड एल्गिन द्वितीय ने। ठीक है, आइए इनके कुछ महत्वपूर्ण घटनाक्रम हैं इनके कार्यकाल की, उस पर नज़र डालते हैं। अठारह सौ पंचानवे से अंठानवे के मध्य उत्तर प्रदेश, बिहार, पंजाब और मध्य प्रदेश में अकाल पड़ता है। लाखों लोग उसमें मारे जाते हैं और एक कमीशन बनाया जाता है इस अकाल की जांच के लिए, जिसका नाम होता है लॉयल कमीशन। महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। लॉयल कमीशन जो है किसके कार्यकाल में इसकी नियुक्ति हुई थी लॉयल कमीशन की? तो लॉर्ड एल्गिन द्वितीय के कार्यकाल में। और उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, पंजाब में जो अकाल पड़ा था उसकी जांच के लिए। अठारह सौ छियानवे में बम्बई में प्लेग फैलता है और बम्बई की भी हालत बहुत ख़राब हो जाती है। प्रश्न सीधे सीधे पूछ सकता है कि अठारह सौ छियानवे में प्लेग किस वायसराय के कार्यकाल में फैला था या बम्बई में प्लेग किस वायसराय के कार्यकाल में फैला था, तो हमारा उत्तर होगा लॉर्ड एल्गिन द्वितीय। उसी समय चापेकर बंधु हैं जो मिस्टर रैंड और आयर्स्ट की हत्या कर देंगे, रैंड और आयर्स्ट की हत्या कर देंगे चापेकर बंधु। तो चापेकर बंधुओं ने रैंड और आयर्स्ट की हत्या किस वायसराय के कार्यकाल में की थी? तो हमारा उत्तर होगा लॉर्ड एल्गिन द्वितीय। छोटा नागपुर में मुंडाओं का विद्रोह, वायसराय कौन था? लॉर्ड एल्गिन द्वितीय। छोटा नागपुर में मुंडाओं का विद्रोह। आगे देखते हैं, भारतीय सेना का एकीकरण करने के लिए एक सेनापति की नियुक्ति की जाती है, यानी भारत की जो सेना है अब उस पूरी सेना का एक सेनापति होगा। एकीकरण कर दिया गया है सेना का। भारतीय सेना का एकीकरण करके एक राष्ट्रपति, एक सेनापति की नियुक्ति कब, किसके कार्यकाल में की जाती है? तो हमारा उत्तर होगा लॉर्ड एल्गिन द्वितीय। ये फैक्ट है, इनको रट लीजिए। और आइए अब चर्चा करें एक ऐसे वायसराय के बारे में जिसके समय में भारत में बहुत बड़ा परिवर्तन होने वाला है और जो कहता है कि मेरी अंतिम इच्छा है कि कांग्रेस को वो अपनी अंतिम सांसें गिन रही है और उसे मैं मरता हुआ देख सकूं। हम चर्चा करने जा रहे हैं लॉर्ड कर्जन के बारे में। लॉर्ड कर्जन का पूरा नाम है Lord Nathaniel Curzon. Lord Nathaniel Curzon 1899 से लेकर के और 1905 तक भारत में वायसराय रहते हैं।
एक ऐसी आधारभूत संरचना तैयार करेंगे जो भारत के विकास में एक महत्वपूर्ण योगदान देगा। अगर हम चर्चा करें इनके कार्यों पर तो सबसे पहला काम हम देखेंगे 1902 में टॉमस रैले की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग का गठन किया जाता है। शिक्षा को लेकर के कर्जन की जागरूकता इसमें दिखती है और विश्वविद्यालय आयोग में कई ऐसे सिफारिश की जाती है जो भारत की शिक्षा पद्धति को एक नई दिशा दिए। इसमें उच्च शिक्षा के लिए अंग्रेजी भाषा को माध्यम बनाया जाता है और प्राथमिक शिक्षा के लिए जो प्रांतीय भाषा है, लोकल लैंग्वेज है, उसको आधार बनाया जाएगा। इसमें दो भारतीय सदस्य भी रहते हैं जिनका नाम है सैयद हुसैन बिलग्रामी और गुरुदास बनर्जी। याद रखिएगा ये दोनों नाम महत्वपूर्ण हैं, सैयद हुसैन बिलग्रामी और गुरुदास बनर्जी। चूँकि विश्वविद्यालय आयोग है तो उसमें भारतीय सदस्य कौन होगा जो गुरु होंगे, तो याद रखिएगा गुरुदास बनर्जी का नाम ऐसे और बिलग्राम महोदय का। ये दोनों भारतीय सदस्य थे विश्वविद्यालय आयोग में। अध्यक्ष कौन था? टॉमस रैले। 1902 में एंड्रयू फ्रेजर के नेतृत्व में पुलिस आयोग, याद रखिएगा ये भी महत्वपूर्ण है। 1902 में एंड्रयू फ्रेजर के नेतृत्व में पुलिस आयोग का गठन होता है। वायसराय रहते हैं लॉर्ड कर्जन, पूरा नाम है लॉर्ड नैथानियल कर्जन। पुलिस आयोग का गठन होता है। इसमें पुलिस भर्ती, पुलिस की वेशभूषा, पुलिस का कार्य, ये सब कुछ निर्धारित होता है। और पुलिस आयोग के बाद हम देखते हैं आज जो भी पुलिस हमारा जो सिस्टम है पुलिसिंग का, वो लॉर्ड कर्जन की ही देन थी। 1903 में सीआईडी की स्थापना होती है। सीआईडी का मतलब है criminal investigation department. Criminal investigation department CID की स्थापना किसके कार्यकाल में हुआ है? लॉर्ड नैथानियल कर्जन के 1903 में। लॉर्ड नैथानियल कर्जन 1903 सीआईडी की स्थापना। अगला है 1901 में सिंचाई आयोग एवं कृषि इंस्पेक्टर जनरल की नियुक्ति। चूँकि किसी जो आय है वो कृषि से काफ़ी आती थी तो लॉर्ड कर्जन ने इस पर भी ध्यान दिया और कृषि आयोग का गठन किया और एक इंस्पेक्टर की नियुक्ति की, कृषि इंस्पेक्टर जनरल की नियुक्ति करते हैं ये, जो ध्यान रख सके कि खे, जो खेती किसानी है कृषकों को जो कितनी सुविधाएँ दी जाए जिससे अंग्रेज सरकार को आय हो, उनकी जो रेवेन्यू है वो बढ़े। इसलिए कर्जन ने यहाँ पे सिंचाई आयोग 1901 में और कृषि इंस्पेक्टर जनरल की नियुक्ति करते हैं। 1904 में सहकारी उधार समिति अधिनियम बनाते हैं। सहकारी उधार अधि-, समिति अधिनियम जो है ये इसलिए बनाते हैं ताकि किसानों को ऋण दिया जा सके और वह बीज और अन्य सुविधाओं का लाभ इस कर्ज के माध्यम से उठा सकें, जिससे कृषि में उत्पादन अच्छा हो और अंग्रेज सरकार को लाभ हो सके।
तो सहकारी उधार समिति अधिनियम 1904 में लॉर्ड कर्जन ने बनाया था किसानों को कर्ज देने के लिए। ठीक है, 1905 में इनकी जागरूकता और आगे बढ़ती है और ये पूसा कृषि अनुसंधान संस्थान इंपॉर्टेंट है, याद रखे रहिएगा। 1905 में पूसा कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना करवाते हैं लॉर्ड कर्जन और कृषि के क्षेत्र में नए नए प्रयोग और विकास के लिए कार्य करवाते हैं। तो हमने देखा कि कैसे जो लॉर्ड कर्जन हैं वो जागरूक हैं समाज को और जो उसमें जो सामाजिक संरचना है उसको आगे बढ़ाने के लिए इस तरह के कार्य वो कर रहे हैं। 1899 में इंडियन करेंसी अधिनियम बनाया जाता है। पौंड को भारतीय मुद्रा यानी कानूनी मुद्रा घोषित कर दिया जाता है। महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। पौंड अब भारत की कानूनी मुद्रा घोषित हो गई है। क्यों? क्योंकि 1899 में इंडियन करेंसी अधिनियम लागू हो गया है, पारित हो गया है। एक पौंड बराबर पंद्रह रुपया निर्धारित किया गया। एक पौंड बराबर पंद्रह रुपये निर्धारित किए गए इंडियन करेंसी अधिनियम 1899 के द्वारा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 1905 में रेलवे बोर्ड का गठन, रॉबर्टसन इसके अध्यक्ष हैं। 1905 में रेलवे बोर्ड का गठन किसके समय में हुआ था? लॉर्ड कर्जन के समय में हुआ था। अध्यक्ष कौन था रेलवे बोर्ड का? रॉबर्टसन थे। ठीक है, महत्वपूर्ण तथ्य है, सब याद रखे रहिएगा। जुलाई 1905 एक ऐसी घटना जिसने लॉर्ड कर्जन के सभी कार्यों पर पानी फेर दिया। अब तक जिस उत्साह से हम उनके कार्यों का वर्णन कर रहे थे, 1905 के बंगाल विभाजन ने सभी उनके कार्यों पर पानी फेर दिया। एक ऐसा प्रशासक जो अंग्रेज की जो अर्थ व्यवस्था थी, जो स्ट्रक्चर था, उसको बहुत ज़्यादा मजबूती प्रदान करते हैं, लेकिन बंगाल विभाजन जिसका तर्क देते हैं लॉर्ड कर्जन कि प्रशासनिक सुविधा के लिए मैं ऐसा कर रहा हूं, यह उनके गले की हड्डी बन जाएगा और उनको इस्तीफा दे करके इंग्लैंड वापस जाना पड़ेगा। 16 अक्टूबर 1905 को राष्ट्रीय शोक दिवस मनाया जाता है। पूरे बंगाल में लोग सड़क पे आ जाते हैं, बंगाल विभा-, विभाजन का विरोध करते हैं। बंगाल को पूर्वी बंगाल और पश्चिमी बंगाल में बांट दिया जाता है और 1905 जुलाई में बंगाल विभाजन होता है लॉर्ड कर्जन के द्वारा, जो 16 अक्टूबर 1905 को क्रियान्वित कर दिया जाता है और राष्ट्रीय शोक दिवस मनाया जाता है पश्चिम बंगाल में। इनके समय की एक महत्वपूर्ण घटना है यंग हस्बैंड नामक अभियान। एक यह दल भेजते हैं तिब्बत में यंग हस्बैंड नाम से, और तिब्बत के जो दलाई लामा हैं वह इनके साथ संधि करते हैं। लहासा की संधि वह कही जाएगी 1904 में। ल्हासा की संधि का दलाई लामा अंग्रेजों के साथ करते हैं और जो अभियान जाता है उसका नाम है यंग हस्बैंड अभियान।
मतलब ये जो सदस्य गए रहते हैं यंग हस्बैंड उनको कहा जाएगा, और दलाई लामा 1904 में ल्हासा की संधि करेंगे। सारे तथ्य महत्वपूर्ण हैं, एक एक करके सभी रट जाइएगा। लॉर्ड अगर कभी प्रश्न पूछ दे कि लॉर्ड कर्जन के कार्यों का वर्णन करें तो उसमें शिक्षा व्यवस्था में सुधार, पुलिस व्यवस्था में सुधार, कृषि व्यवस्था में सुधार और प्रशासनिक सुधार अन्य जो हैं उनकी चर्चा करें तो इस पर भी एक पूरा प्रश्न बन सकता है। हम उसकी चर्चा करेंगे आगे किसी वीडियो में, लेकिन अभी चूंकि फैक्चुअल का क्लास चल रहा है तो जितने फैक्ट हैं उनको आप रट जाएं। फिर हम मिलते हैं अगले वीडियो में। आप देख रहे थे CSE चैनल। नमस्कार।